नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 4 दिसंबर 2020 के daily current affairs burning news discussion में आपका स्वागत है। आज की सारी इंपॉर्टेंट न्यूज मैं आपको बताऊंगा। पहली news, Indian vaccine after phase 3 trials. देखिए, फाइजर और बायोएनटेक की जो एमआरएनए वैक्सीन है इसको अप्रूवल मिल गया है। कहां पे? यूनाइटेड किंगडम में। और यूनाइटेड किंगडम के 80,000 जो सबसे ज्यादा वल्नरेबल लोग हैं उनको ये वैक्सीन सबसे पहले अवेलेबल कराई जाएगी। कहीं ना कहीं वैक्सीन को अगर यूके ने अप्रूवल दिया है तो बड़ी बात है। कहीं ना कहीं ये वैक्सीन्स अब आप कह सकते हो कि काफी एफिशिएंट होने वाली हैं आगे आने वाले समय में। इंडिया में भी बहुत सी वैक्सीन अभी के लिए फेज 3 ट्रायल से चल रही हैं। अभी के लिए जो वैक्सीन अप्रूवल दिया गया है यूनाइटेड किंगडम की तरफ से वो है emergency use authorisation. Emergency use authorisation के अंदर जो वैक्सीन है वो मोस्ट वल्नरेबल लोगों को अवेलेबल कराई जाएगी, यानी वो लोग जो कि बीमारी से जूझ रहे हैं, वो लोग जो कि बीमारी से लड़ रहे हैं, वो लोग जैसे कि हेल्थ वर्कर्स, पुलिस जो कि बीमारी से लड़ने में ओवरऑल एडमिनिस्ट्रेशन में मदद कर रहे हैं। अब अगर इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन के प्रोसीजर की बात की जाए तो ऐसा बोला गया है कि यूरोपियन यूनियन में इमरजेंसी ऑथराइजेशन देने का जो प्रोसीजर है, यूनाइटेड किंगडम में जो प्रोसीजर है, यूनाइटेड स्टेट्स में जो प्रोसीजर है और इंडिया में जो प्रोसीजर है वो काफी कुछ एक जैसा ही है। ये किसने बोला है? Council for scientific and industrial research institute of integrative medicine ने बोला। तो C S I R I I M, जिसको आप बोलते हो council of scientific and industrial research, Indian institute of integrated medicine का ये स्टेटमेंट है। ये जो ऑर्गेनाइजेशन है, this is basically involve in testing several novel and repurposed drugs for corona virus vaccine. अभी के लिए बात की जाए तो कौन सी वैक्सीन बहुत एडवांस्ड स्टेज ऑफ टेस्टिंग में है इंडिया में कोविड नाइनटीन की, तो all India institute of medical sciences के हिसाब से एक तो कोविशील्ड है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया की, एक है कोवैक्सीन भारत बायोटेक की। ओके, ये जो कोविशील्ड नाम की वैक्सीन है इसको एस्ट्राजेनेका और ऑक्सफोर्ड दोनों मिलकर डेवलप कर रहे हैं। इसको आप C H A D O X one novel corona virus nineteen vaccine ही बोल सकते हो। 16,000 वॉलंटियर्स में टेस्ट की जाती है, इसके रिजल्ट्स काफी प्रॉमिसिंग है। कोवैक्सीन के जो ट्रायल्स हैं वो अभी अभी फेज 3 में पहुंचे हैं। 28,500 वॉलंटियर्स के ऊपर ये वैक्सीन टेस्ट की जा रही है। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के जो सीईओ हैं अदार पूनावाला, उनका ये बोलना है कि भाई अगले 2 हफ्तों में हम इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन के लिए इंडिया की जो रेगुलेटरी एजेंसी है central drug standards and control organisation, इसको अप्रोच करेंगे ताकि ये जो कोविशील्ड नाम की वैक्सीन है इसका इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन इंडिया में लिया जा सके। जनरल स्टडीज पेपर 2 में ये चीज आपको काम आएगी। फिर भाई गवर्नमेंट के अगेंस्ट फार्म बिल्स को लेकर अपोजिशन चल रहा है, तो यहां पे गवर्नमेंट ने ऑफर किया कि ठीक है भाई हम इन फार्म बिल्स में 8 चेंजेस करने के लिए तैयार है, 8 अमेंडमेंट्स को मानने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट तैयार हो रही है, लेकिन एमएसपी के रिजाइम को अभी भी लीगलाइज करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट तैयार नहीं हुई है।
एमएसपी के रिजाइम में सेंट्रल गवर्नमेंट एश्योरेंसेस दे रही है, रिटर्न एश्योरेंसेस दे रही है, बट कहीं ना कहीं एक लीगल लॉ लाने के लिए तैयार नहीं हो रही सेंट्रल गवर्नमेंट एमएसपी में। जो फार्मर लीडर्स हैं वो ये बोल रहे हैं कि हम तब तक नहीं रुकेंगे जब तक ये तीन के तीन लॉ पूरी तरीके से रिपील नहीं कर दिए जाते। और फार्मर ये भी चाहते हैं कि एक नया लॉ एमएसपी के लिए बनाया जाए। तो यानी अब फार्मर की देखिए कुछ कुछ जो डिमांड्स है नया फार्मर्स की वो सही नहीं है। वो तीन फार्म बिल्स को रिपील करने की बात कर रहे हैं, सही है। वो एक नया एमएसपी का लॉ लाने की बात कर रहे हैं जहां पे एमएसपी को लीगलाइज कर दिया जाए, ये भी सही है। लेकिन फार्मर्स कह रहे हैं कि जो स्टबल बर्निंग के ऊपर आपने फाइन लगाए हैं इसको विड्रॉ करिए। अभी स्टबल बर्निंग के ऊपर तो फाइन लगाना जरूरी है ना, इस हद तक पॉल्यूशन हो रहा है और हरियाणा पंजाब में जो स्टबल बर्निंग होती है उसके चलते विंटर में दिल्ली में क्या हालात हो जाते हैं हवा के, ये तो आपने देखे ही होंगे। तो जब इतने बुरे पॉल्यूशन है तो कहीं ना कहीं स्टबल बर्निंग को तो रोकना पड़ेगा, तो फाइन लगाना पड़ेगा। तो फार्मर बोल रहे हैं नहीं भाई स्टबल बर्निंग के ऊपर से ये आपने जो फाइन लगाई ये हटा दो। अब ये ऑब्वियस सी बात है सरकार नहीं कर सकती, ये तो हमारे इन्वायरमेंटल के बेसिक के अगेंस्ट हो जाएगा। तो हर जो चीज ये फार्मर्स मांग रहे हैं वो भी गलत है। उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी बिल 2020 को विड्रॉ करने की बात कर रहे हैं फार्मर्स। जो मिनिस्टर्स हैं, जो गवर्नमेंट है, वो क्या-क्या देने के लिए तैयार है। गवर्नमेंट पहली चीज बोल रही है कि we will be placing safeguards to ensure that land alienation is not possible by contract farming. देखिए कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग की परमिशन दी गई है फार्म बिल्स में। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग को अगर मैं एक बेसिक भाषा में आपको समझाऊं तो क्या मतलब होता है कि कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू बहुत सारे फार्मर्स ने अपनी जमीन को मिला के एक कर दिया, कंसोलिडेट कर दिया, और जब जमीन बड़ी हो गई तो उस पर आप मैसिव स्केल पे कॉमर्शियल फार्मिंग कर सकते हो। लेकिन फार्मर्स कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग से डरते हैं, क्यों? क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में होता यह है कि वो फार्मर्स जिनकी छोटी-छोटी जमीनें हैं जो कि उस कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में आएंगी, उनकी जमीनों को जब्त करने वाला काम हो सकता है, उनकी जमीनों पे थोड़ा इनग्रेस इंक्रोचमेंट होने वाला काम हो सकता है। तो पटवारी को पैसे देके एक बड़ा फार्मर एक छोटे फार्मर की थोड़ी सी जमीन हड़प सकता है। तो यहां पे सरकार बोल रही है कि कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के थ्रू आपकी जमीन नहीं हड़पी जाएगी, ये बात हम इंश्योर करेंगे। फिर ये जो स्टेट रन मंडी सिस्टम है एपीएमसी वाला, इसको हम पूरी तरीके से अबॉलिश नहीं करेंगे, इसको हम प्रमोट करेंगे। फिर इन मंडियों में, इन एपीएमसी मंडियों में जो टैक्सेस लगाए जाते थे उस तरीके के थोड़े बहुत टैक्स प्राइवेट मार्केट में भी लगाए जाएंगे, तो प्राइवेट मार्केट और मंडी के टैक्सेस को इक्वलाइज किया जाएगा। फिर अगर किसी फार्मर को कोई प्रॉब्लम है तो वो अपनी ग्रीवेंस को लेके सब डिविजनल मजिस्ट्रेट के पास ना जाके सिविल कोर्ट्स में भी जा सकता है। फिर प्राइवेट ट्रेडर्स को अपना रजिस्ट्रेशन करने के लिए पैन कार्ड के अलावा कुछ और डॉक्यूमेंट्स की भी जरूरत होगी। फिर स्टबल बर्निंग और पावर स्टडीज से रिलेटेड कुछ इश्यूज को भी यहां पे डिस्कस किया गया है।
एमएसपी के रिस्पेक्ट में एश्योरेंस देते हुए तोमर साहब ने बोला है कि फार्मर्स अपने प्रोटेस्ट खत्म कर दे, हम उनको एक रिटर्न एश्योरेंस देते हैं कि आपका एमएसपी बंद नहीं किया जाएगा, लेकिन लीगल एश्योरेंस नहीं दे रहे हैं, मतलब कि एक नया नियम कानून लाने के लिए सरकार तैयार नहीं है। जनरल स्टडीज पेपर टू में ये चीज आपको काम आएगी। फिर नेक्स्ट टॉपिक है UN bans cotton imports from China citing slave labour. देखिए चाइना की एक बहुत बड़ी कंपनी है और उनकी ऑब्वियसली बात है सरकारी कंपनी है ये, Xinjiang production and construction corps. ये चाइना की one of the largest cotton producer है। ये बहुत मात्रा में कॉटन और कॉटन से बने हुए कपड़ों को दुनिया भर में एक्सपोर्ट करते हैं, यूएस में भी एक्सपोर्ट करते हैं। ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने बोल दिया है कि जो चाइना का वेस्टर्न रीजन है जिनजियांग वाला, और अगर आप नक्शा देखिए तो ये जो उइगुर जिनजियांग वाला जो इधर आपको ऑरेंज में दिख रहा है ना, इस तरफ वाला, ये वाला रीजन, ये आपका जिनजियांग, इसको ईस्ट तुर्किस्तान ही बोलते हैं। पहले ये सेंट्रल चाइना का पार्ट नहीं था। देखिए चाइना बहुत अलग-अलग हिस्सों से मिलकर बना है, तो ये हिस्सा चाइना का नहीं था, ये जो इधर तिब्बत वाला हिस्सा ये चाइना का नहीं था, ये ऊपर वाला हिस्सा लोअर मंगोलिया ये चाइना का नहीं था। चाइना बस बीच में सेंटर में एक छोटी सी कंट्री थी। इसने अपने आप को चारों तरफ इतना एक्सपेंड कर लिया है कि आज की डेट में चाइना इतना बड़ा बन के हमारे सामने आया है। तो ये जो उइगुर्स है इनके बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन देखें तो ये तुर्किक एथनिक ग्रुप है जो कि कल्चरली एफिलिएटेड है सेंट्रल और ईस्ट एशिया से। उइगुर्स माने जाते हैं जिनजियांग उइगुर ऑटोनॉमस रीजन के। ओके, अब आप देखिए दोस्तों, ये चाइना की one of the 55 official recognised ethnic minority है। इनको सिर्फ एक रीजनल माइनॉरिटी माना है चाइनीज गवर्नमेंट ने एक मल्टीकल्चरल नेशन में। उइगुर्स को पूरी तरीके से एक इंडिजीनियस ग्रुप मानने से मना कर दिया है चाइना ने। देखिए चाइना की जो आइडियोलॉजी है ना, वो किसी भगवान को, किसी धर्म को उतना मानते नहीं है। वो कन्फ्यूजनिज्म की फिलॉसफी में भरोसा रखते हैं कि सोसाइटी मिलके एक दूसरे का भला करेगी। सोसाइटी में डिवीजन लाने वाले फैक्टर्स को मानते ही नहीं है, उनको रिकॉग्निशन देते ही नहीं है। कोई ज्यादा बवाल करेगा तो उसको तोप के गोलों से या बंदूक से उड़ा देंगे, गायब ही हो जाता है वो रातों रात। तो ये डेंजर है चाइना में रहने के। बट कहीं ना कहीं इन सब चीजों के चलते चाइना ग्रो भी बहुत तेज हुआ है। तो यूएस एडमिनिस्ट्रेशन ने बोला है कि जो चाइना का वेस्टर्न रीजन है जिनजियांग का, यहां से जो कॉटन इंपोर्ट करती है ये company Xinjiang production and construction corps और इससे बने हुए कपड़े, इसको हम यूएस में इंपोर्ट होने नहीं देंगे। इसका रीजन क्या दिया ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने? क्योंकि ये जो क्वासी मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन है Xinjiang production and construction corps, ये उइगुर मुस्लिम्स को स्लेव बना के उनसे काम करवाती है, जो कि गलत है। इसलिए ये विदहोल्ड रिलीज ऑर्डर के तहत यूएस कस्टम्स और बॉर्डर प्रोटेक्शन एजेंसी ने बोला है कि इस कंपनी से आने वाला कॉटन प्रोडक्ट्स को अब हम इंडिया में, सॉरी यूएस में एंट्री नहीं लेने देंगे। तो इसका बहुत हद तक टेक्सटाइल और अपैरल इंडस्ट्री पे फर्क पड़ेगा चाइना में, जो कि यूएस में अपने सामान को एक्सपोर्ट करती है। कहीं ना कहीं डोनाल्ड ट्रंप ने जो एक ट्रेड वॉर छेड़ दिया था यूएस का चाइना के अगेंस्ट, उसमें एक और आगे स्टेप है ये। डोनाल्ड ट्रंप जाते जाते इतने स्टेप्स ले रहे हैं कि एक हद तक वो यूएस और चाइना के रिलेशंस बिगाड़ देंगे।
और ऐसा नहीं है कि जो स्टेप्स लिए हैं डोनाल्ड ट्रंप में, डोनाल्ड ट्रंप के जाने के बाद जो बाइडन उन स्टेप्स को बहुत आसानी से ओवर कर देंगे, नहीं। कहीं ना कहीं यूएसए में एक एंटी चाइना स्टेटमेंट है। कहीं ना कहीं यूएसए जिन कंट्रीज की दोस्त हैं उनको, जैसे कि इंडिया हो गई, ऑस्ट्रेलिया हो गई, इन कंट्रीज को लगता है कि यूएसए थोड़ा एंटी चाइना है तो हमारे प्रो है। अभी जो बाइडन आके अपने आप को पूरी तरीके से चाइना का दोस्त दिखाने लगते हैं तो उनकी खुद की जनता भी परेशान होगी और बाकी जो उनके अलाइज दुनिया भर में वो भी परेशान होंगे कि यही जब चाइना से दोस्ती दिखा रहे हैं तो ये रिलायबल पार्टनर है नहीं। ओके, फिर यूनाइटेड नेशंस का ये भी बोलना है कि एक मिलियन मुस्लिम्स जो कि इस उइगुर रीजन में रहते हैं उनको कैंप में डिटेन करके रखा गया है, इनको मिसट्रीट किया जाता है चाइनीज अथॉरिटी के द्वारा। चाइना का ये बोलना है कि नहीं भाई ये कैंप नहीं है, ये तो वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर है जहां पे एक्सट्रीमिज्म से फाइट करना सिखाया जाता है और ट्रेनिंग दी जाती है उइगुर मुस्लिम्स की। बाइडन ने पहले भी बोला है कि हम यूएस एलाइज के साथ मिलकर चाइना के ऊपर प्रेशर डालेंगे कि जो अपनी माइनॉरिटीज को गलत तरीके से ट्रीट कर रहे हैं इसको बंद किया जाए। अब देखते हैं आगे इसमें क्या होने वाला है। ये भी एक important news general studies paper two international relations में आपको काम आएगी। फिर फाइनली ईरान की तरफ से एक प्रकार का रिटेलिएशन आ रहा है। देखिए, joint comprehensive plan of action, joint comprehensive plan of action के तहत यह बोला गया कि ईरान अपने न्यूक्लियर फ्यूल को 3.67% से ज्यादा एनरिच नहीं करेगा। 2015 की ये जो तेहरान न्यूक्लियर डील हुई थी जीसीपीओए के अंदर, उस डील के अंदर बोला गया था कि यूनाइटेड नेशंस की agency, international atomic energy agency और उनके जो बड़े-बड़े साइंटिस्ट हैं वो रेगुलरली ईरान में जाएंगे और ईरान की फैसिलिटीज में जाके वो इंस्पेक्शन कर सकते हैं कि ईरान ने अपने फ्यूल को कितना एनरिच कर रखा है। ये सारी बातें। अभी मोहसिन फखरीजादेह को मार दिया गया, ईरान ने बोला इसराइल ने मारा है, और अब ईरान की जो हार्ड लाइन डोमिनेटेड पार्लियामेंट उसने बिल पास किया, उसने ये बोला है कि अगर एक महीने के अंदर हमारे ऊपर से सैंक्शंस नहीं हटाए गए, ईरान के ऑयल और फाइनेंशियल सेक्टर्स पे हैवी सैंक्शंस लगा रखे हैं यूएसए ने, तो अगर ये सैंक्शंस हमारे ऊपर से नहीं हटे तो फिर हम अपना न्यूक्लियर इनरिचमेंट शुरू करेंगे। देखिए 2015 में जब ये joint comprehensive plan of action pass हुआ था उस समय पे बराक ओबामा राष्ट्रपति थे और जो बाइडन उपराष्ट्रपति थे। उस समय पे ईरान को बोला गया कि जो आपने अपना न्यूक्लियर इनरिचमेंट 20% तक कर लिया है इसको कम करके 3.67% पे लेके आइए। ईरान उस समय इस बात को मान गया। ईरान के ऊपर बहुत हैवी सैंक्शंस थे, वो अपनी इकोनॉमी को ओपन करना चाहते थे। तो ईरान ने अपने 20% की इनरिचमेंट को वापस 3.67% पे लेके आया, लेकिन फिर डोनाल्ड ट्रंप आ गया और डोनाल्ड ट्रंप ने पूरी की पूरी डील ही खराब कर दी। ओके, अब यहां पे ईरान की अथॉरिटी बोल रही है एक महीने के ऊपर अगर हमारे ऑयल और फाइनेंशियल सेक्टर्स के ऊपर से रिस्ट्रिक्शन नहीं हटाई गई तो हम अपने नटांस और फोर्डो न्यूक्लियर फैसिलिटीज में एडवांस सेंट्रीफ्यूज लगवाएंगे और अपना यूरोपियन यूरेनियम इनरिचमेंट को वापस 20% तक लेके जाएंगे। हाँ, मैं आपको एक चीज बता दूं, न्यूक्लियर वेपन बनाने के लिए आपको एनरिचमेंट करना पड़ता है अप टू 90%। ईरान के पास 2015 से ही 20% का एनरिचमेंट था, 3.67% पे ईरान ले आया जीसीपीओ के बाद, लेकिन जून या फिर जुलाई 2019 के लगभग एक न्यूज निकल के आई थी कि ईरान का जो न्यूक्लियर एनरिचमेंट है वो 3.67% कैप को क्रॉस करके 4.5% परसेंट तक पहुंच चुका है। ईरान का एक लॉजिक है कि भाई हमने जेसीपीओए इसलिए साइन किया था, हमारे ऊपर से सैंक्शंस हटाओ, आपने तो हमारे ऊपर ऑलरेडी सैंक्शंस हटा रखे हैं, तो हम आपके सैंक्शंस के चलते इकोनॉमिकली ग्रो भी नहीं कर पा रहे हैं, गरीबी है, और हम अपने न्यूक्लियर वेपन्स भी नहीं बना पा रहे हैं। तो अब अगर आप सैंक्शन नहीं हटाओगे तो हम अपने न्यूक्लियर वेपन्स बना रहे हैं और इसको एनरिच कर रहे हैं। अभी के लिए एनरिचमेंट लेवल 4.5% है, इसको आराम से 20% लेके जा सकता है ईरान, क्योंकि 20% की टेक्नोलॉजी ईरान के पास 2015 से पहले ही थी, लेकिन 90% पहुंचने में थोड़ा समय लग जाएगा, बट ये इम्पॉसिबल नहीं है ईरान जैसी कंट्री के लिए। अब जब ये एक बिल लेके आया गया ईरान के पार्लियामेंट के द्वारा, तो ईरान के जो प्रैग्मेटिस्ट प्रेसिडेंट है हसन रूहानी साहब, और हसन रूहानी साहब एक की आर्किटेक्ट थे 2015 की जेसीपीओ के, इनका ये बोलना है कि पार्लियामेंट का जो एक मूव है ना कि एक महीने के अंदर सैंक्शंस हटाओ नहीं तो हम न्यूक्लियर इनरिच करेंगे, this is very harmful to diplomatic efforts. Okay, तो ये यूएस सैंक्शंस हटाएगा नहीं, ओवरऑल कहीं ना कहीं प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है लॉन्ग टर्म में। तो अब ईरान ने बोला कि बहुत हो गया डरना। असल में डोनाल्ड ट्रंप ने जब ईरान के ऊपर सैंक्शंस लगाए तो डोनाल्ड ट्रंप को लगा कि ईरान फिर से नेगोशिएशन टेबल पे आएगा और हमसे और बातें करेगा, लेकिन ईरान प्रेशर में आया ही नहीं। ईरान ने बोला तुमको जितना दबाना हो दबा लो, हम नहीं दब रहे। और अब तुमने मोहसिन फखरीजादेह को मार दिया, तो अब ईरान ओपनली बोल रहा है कि ठीक है हम तो अपना न्यूक्लियर एनरिच कर रहे हैं फ्यूल, और हम न्यूक्लियर वेपन्स बनाएंगे, जो उखाड़ सकते हो उखाड़ लो। तो यहाँ पे एक बहुत प्रॉपर अप्रोच को अडॉप्ट करने की जरूरत है, इस तरीके की लड़ाई से कुछ होने वाला है नहीं। यहाँ डार्क ऑरेंज में आपको ईरान दिख रहा है, इसके बॉर्डर्स देखें तो नॉर्थ में आपको छोटा सा बॉर्डर अर्मेनिया के साथ, इधर अजरबैजान के साथ, यहाँ तुर्कमेनिस्तान के साथ, ईस्ट में अफगानिस्तान, पाकिस्तान के साथ, साउथ में इसकी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज है, पर्शियन गल्फ है, इंडियन ओशन है, वेस्ट में इराक है, फिर वेस्ट में टर्की भी आता है। तो ये ईरान की नेबरिंग कंट्रीज हैं। जनरल स्टडीज पेपर में चीज आपको काम आएगी। आज की फाइनल न्यूज देख लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने बोला है GST एक्ट 2017 के अंदर Lottery, गैम्बलिंग और बेटिंग के भी ऊपर भी GST लगाया जा सकता है। देखिए central goods and services tax act अगर आप उठा के देखते हो 2017 का, तो ये जो सीजीएसटी एक्ट है 2017 का, इसमें Lottery, गैम्बलिंग और बेटिंग को एक्शनेबल क्लेम्स माना गया है और इसके ऊपर GST लगाया जा सकता है under section 2 clause 52 of central goods and services tax 2017। जो लोग Lottery, बेटिंग और गैम्बलिंग में इन्वॉल्व हैं, ये लोग चले गए सुप्रीम कोर्ट के पास और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में जाके बोला कि देखिए भाई, केवल Lottery, बेटिंग और गैम्बलिंग को ही एक्शनेबल क्लेम्स बोला गया है, बाकी किसी को एक्शनेबल क्लेम बोला नहीं गया है, तो हमारे ऊपर ये जो सीजीएसटी लगाना है ये गलत है। बेसिकली यहाँ पे सीजीएसटी को Lottery, बेटिंग और गैम्बलिंग के ऊपर से हटाने की बात करने की कोशिश करनी थी बड़ी-बड़ी कंपनियां जो कि इन सब चीजों में इन्वॉल्व हैं।
सुप्रीम कोर्ट ने साफ साफ बोल दिया कि सीजी एक्ट 2017 के अंदर सरकार के पास पावर है कि भाई अगर वो चाहें तो Lottery, गैम्बलिंग और बेटिंग को एक्शनेबल क्लेम्स की कैटेगरी में जोड़ सकते हैं और इसके ऊपर GST लगाया जा सकता है। और इस चीज की पावर सरकार को और पार्लियामेंट को मिलती है under article 246 A of the Indian of the GST act. Okay, sorry, article 246 A of Indian Constitution and under section 252 of Central Goods and Services Tax Act 2017। तो याद रखिएगा section 2 clause 52 of Central Goods and Services Tax Act 2017 ये बात करता है डेफिनेशन ऑफ गुड्स की, एक्शनेबल क्लेम्स की, और Lottery, बैटिंग और गैम्बलिंग ये एक्शनेबल क्लेम्स है और उनको गुड्स की कैटेगरी में इंक्लूड किया गया है। और ये नियम कानून बनाने की ताकत पार्लियामेंट को कहां से मिली है? Article 246 A of the Indian Constitution. ठीक है दोस्तों, जनरल स्टडीज पेपर 2 में चीज आपको काम आएगी। तो ये थी आज एक इंपॉर्टेंट न्यूज। आई होप आपको कुछ सीखने को मिला होगा। Thank you for watching friends, have a great day, good bye.